तो हाई गाइस, कैसे हैं आप लोग? फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे सेल और अमेजॉन की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल आने वाली है। तो बहुत सारे लोग के प्लान्स हो कि भाई नया आईफोन मैं परचेस करूं, क्योंकि ये जो सेल है एक बार मिस कर दिया समझो कि आप एक साल पूरा वेट करना पड़ता है और इस सेल का जो लोग काफ़ी टाइम से इंतजार करते हैं। एक बार ये सेल मिस हो गई तो समझ लो कि जो प्राइसिंग अभी आने वाली है, जो प्राइसिंग आपको इस सेल में देखने के लिए मिलती है ना, वो प्राइसिंग फिर आपको पूरे एक साल तक देखने के लिए नहीं मिलती। और ये जो वीडियो है ये आईफोन बाइंग गाइड के ऊपर है, क्योंकि 2023 भी चल रहा है, काफ़ी सारे लोग शायद इस सेल के अंदर आईफोन्स बाई करने के बाद भी पछता सकते हैं। जैसे कि कोई जो 13 बाई कर लेके सोच रहा होगा कि भाई शायद मैं 14 बाई कर लेता तो बेटर रहता। अगर आप 14 बाई कर लिया, शायद आप सोच रहे कि थोड़े पैसे मैं बचा के iphone 13 अगर बाई कर लेता तो बेटर रहता। प्राइसिंग के साथ में आपको कौन सा आईफोन लेना चाहिए और कौन सा आईफोन, जैसे कि iphone 12 है, 11 है और बहुत सारे आईफोन्स है, 12 मिनी है, 13 मिनी, क्या इन फोन्स को आपको लेना चाहिए 2023 में कंसिडर करना चाहिए, वो जो इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लाइक मारो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और इन बालों को बालों को जो इग्नोर करो क्योंकि सेट नहीं हो रहे तो ऐसी आगे आगे। तो देखो ये जो सेल है इसके अंदर में iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, 13 mini, 12 mini, iPhone 14, 14 plus, 14 pro, 14 pro max, ये आईफोन्स आएंगे। और आईफोन 15 जो है शायद कल आपको, आज ही आपको वीडियो मिल रहा होगा, तो आज ही रात साढ़े दस बजे से जो है आईफोन का जो इवेंट है 15 लॉन्च होने वाला है। तो साढ़े दस बजे एप्पल के आप वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं, नहीं बोलते यूट्यूब पे भी आप जो देख सकते हैं। वैसे तो मैं वीडियो बना के शायद मैं आपको ट्राई करूंगा कि सबसे पहले मैं जो है वीडियो जो है हिंदी के अंदर में प्रोवाइड करूंगी भाई आईफोन 15 में क्या अपने को नया देखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है ना। सबसे पहले 2023 चल रहा तो आईफोन 11 को तो गोली मार दो, फोन को बिल्कुल भी मत लेना, काफी ज्यादा पुराना फोन है, 2019 में आया था। अभी के टाइम पे अगर स्पेशली देखो मैं यहाँ पे बोलता हूँ आईफोन 11 ले सकते हैं, अराउंड आपको 20 से लेके 25,000 के आसपास में मिल जाता, बट बस आपको बस आईफोन यूज करना है, ठीक है ना। गेमिंग वगैरह करना है या जो है बड़ी बैटरी वगैरह इससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप इस प्राइस रेंज के अंदर में, तो बिल्कुल भूल जाओ, इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। गेमिंग भी कर सकते हैं इस फोन के अंदर में, काफ़ी अच्छा चिपसेट आता है, बट फिर भी मैं आपको बोलूंगा कि अगर गेमिंग कर भी रहे हो तो इससे थोड़े हायर मॉडल के लिए जाना। आईफोन 11 बस खाली एक फ़ोन एक्सपीरियंस करना है या जो है एक डेढ़ दो साल खाली एज ए जो है कोई एंड्रॉइड फ़ोन ना लेके आईफोन अगर एक्सपीरियंस करना है तो आईफोन 11 ले लेना 2023 में, और एक दो साल या एक साल तक आपको और अपडेट्स के अंदर में सॉफ्टवेयर देखने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट आईफोन है अपना आईफोन 12। ये फोन अराउंड आपको जो है 30,000 से लेके 28,000 के आसपास में मिल जाता। ये फ़ोन को आप ले सकते हैं और मैं बोलूँगा कि और दो तीन दो साल के लिए अगर आप देख रहे हैं तो ले सकते हैं। गेमिंग अच्छी हो जाती है इसके अंदर में, बैटरी लाइफ भी ठीक ठाक है समझ लो। गेमिंग करती तो आप गेमिंग अगर करते हैं ना तो ऑलमोस्ट आपको जो है दो बार तो चार्ज करना पड़ेगा, कभी कभी तीन बार भी चार्ज करना पड़ता तो करना पड़ जाता, ठीक है ना। आईफोन 12 ये तीस हज़ार के आसपास अगर आप लेने का प्लान कर रहे हो तो डेफिनेटली ले सकते हैं, आराम से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। गेमिंग भी कर सकते हैं, बट बैटरी को थोड़ा संभाल लेना। प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा है, कैमरा भी काफ़ी अच्छा है और डिज़ाइन भी इसका काफ़ी अच्छा है। ऊपर से फाइव जी फ़ोन है तो आराम से अगर फाइव जी यूज़ करना है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। आईफोन 11 जो फोर जी फ़ोन है तो उसको बिल्कुल भी अगर आप नेटवर्क के लिए देख रहे हो तो उसको स्किप मार दो, ठीक है ना।
नेक्स्ट आईफोन आता है वो है iphone 13। ये फोन आपको अराउंड जो है थर्टी एट थाउजेंड से लेके फोर्टी एट थाउजेंड तक भी जो है मिल सकता है, ठीक है। लास्ट ईयर जो है iphone 12 यही प्राइस में आया था, तो ये इस बार भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मैं यही प्राइस में जो है iphone 13 आए थर्टी एट थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड तक। अगर फोर्टी थाउजेंड तक भी आता है ये फोन, फोर्टी टू थाउजेंड तक भी आता है तो डेफिनेटली आपको जो है बिल्कुल भी मिस नहीं करना है भाई। टूट पड़ो उसके और में कैसा भी बाई कर लो, अगर मिस कर दिए तो बहुत प्रॉब्लम हो सकता, प्रॉब्लम हो तो पैसे एक्स्ट्रा देना पड़ता बाद में सेल गए बाद में, तो ठीक है ना। काफ़ी अच्छा फोन है, आपको पता होगा। और इसके बाद में iphone 14, ठीक है ना, iphone 14, अगर iphone 14 और iphone 13 के बीच में अगर दस हज़ार का प्राइस डिफरेंस रह रहा तो आप बिल्कुल जो iphone 13 के लिए जा सकते हैं। ज़्यादा डिफरेंस उसके अंदर में नहीं है 14 के अंदर में, 13 के अंदर में। थोड़ा अगर आपको एक्स्ट्रा जो कैमरास के लो लाइट वगैरह के फोटोज वगैरह लेना, थोड़ी बहुत बैटरी अगर आपको एक्स्ट्रा चाहिए तो वो प्राइस, वो जो पैसे है आप डाल के iphone 14 में ले सकते हैं। उससे एक साल आपको अपडेट भी ज़्यादा देखने के मिलेंगे iphone 13 से, तो वो केस में आप जा सकते हैं। लेकिन मैं करूँ, मैं बोलूँगा कि भाई अगर पैसे बचाने, डिसेंट सा फोन चाहिए, जबरदस्त डिसेंट सा अच्छा बीस्ट फोन ही है, ठीक है ना। iphone 13 काफ़ी ज़बरदस्त फोन है, तो thirty eight thousand, forty thousand, forty two thousand तक भी आता है, तो एक गुड डील रहेगी। उसको आप अगर ले भी लेंगे 2023 में तो डेफिनेटली आराम से इसको 3 से 4 साल तक आप आराम से ढकल सक, मतलब कि चला सकते हैं। और iphone 14 ये आपको अराउंड पचास हज़ार के आसपास में देखने के लिए मिल सकता है, कार्ड वगैरह डिस्काउंट लगाएंगे तो फोर्टी एट थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड समझ लो। वन ट्वेंटी एट जीबी की मैं बात कर रहा हूँ, अगर टू फिफ्टी सिक्स जीबी लेना तो सिक्सटी से लेके सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास में जो उसको ले सकते हैं। और ये फोन भी आराम से 5 से 6 साल इजीली चल जाएगा, सॉफ्टवेयर अपडेट्स भी आपको उसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहा हूँ, गेमिंग भी जबरदस्त इसके अंदर हो जाती, बैटरी लाइफ भी काफी अच्छी इसके अंदर में, कैमरा वगैरह सारी चीजें इसके अंदर अच्छी है। तो इस फोन को आप बिल्कुल भी जो है अगर लेना चाहे तो स्किप मत करना, ठीक है ना। इसके बाद में iPhone 14 प्लस है, इसका बड़ा भाई है, बस उसके अंदर क्या है थोड़ा बहुत जो है, थोड़ा बहुत अच्छी खासी बैटरी इसके अंदर इंप्रूव है और डिस्प्ले भी इसका काफी ज्यादा बड़ा है, तो वो फोन भी आप ले सकते हैं। ये फोन आपको अराउंड वन ट्वेंटी एट जीबी जो है सिक्सटी से लेके सिक्सटी टू थाउजेंड तक, सिक्सटी थाउजेंड तक जो है मिल जाता है, तो डेफिनेटली इसको आप ले सकते हैं। अगर आपको बड़ा डिस्प्ले होना है, बड़ा डिस्प्ले पसंद नहीं है, सिक्स पॉइंट वन इंच का कंफर्टेबल साइज है, तो iPhone 14 is the best option. पैसे बचा के दस हज़ार में वो ले सकते हैं। लेकिन बैटरी अगर आपको बड़ी होना, डिस्प्ले बड़ा होना, तो वो टाइम पे मैं कहूँगा गेमिंग वगैरह भी जितना ज़्यादा डिस्प्ले बड़ा रहेगा ना उतना ज़्यादा अच्छा मजा आएगा गेमिंग करते टाइम पे। तो iPhone 14 plus is a good option अगर आपको लेना है तो। नेक्स्ट है iPhone 14 pro, 14 pro max. iPhone 14 pro around आपको 90,000 तक मिल सकता है और iPhone 14 pro max ये दोनों जो है डिसकंटिन्यू हो जाएंगे, प्रो और प्रो मैक्स। प्रो जो है 90,000 तक मिल सकता है और प्रो मैक्स जो है एक लाख, एक लाख दो हज़ार, एक लाख पाँच हज़ार के आसपास में देखने के लिए मिल सकता है। डेफिनेटली अगर लेना है तो ले सकते, लेकिन अगर देखो वैसे में 15 प्रो, 15 प्रो मैक्स का प्राइस इस बार जो काफ़ी ज़्यादा होने वाला है, तो वो अगर वो केस में अगर आपको लेना है तो ये फोन ले सकते हैं। और डिसकंटिन्यू हो गया बोल के परेशान मत होना, पूरी एप्पल की एक साल की वारंटी आपको मिलती है, टेंशन नहीं है इसकी, ठीक है। बस डिसकंटिन्यू का मतलब ये कि भाई उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है एप्पल जस्ट बंद कर देता है, ठीक है ना। जितने आईफोन अभी तक बने हैं मार्केट में वही आईफोन जो है सेल होंगे, तो इस सेल में आप ले सकते हैं। 14 प्रो भी ले सकते हैं, 14 प्रो मैक्स भी ले सकते हैं। इन फोन को तो डेफिनेटली आराम से 5-6 साल आराम से आप उसको यूज कर सकते हैं। रही बात iPhone 12 मिनी और 12 iPhone 12 मिनी और iPhone 13 मिनी के तो दोनों फ़ोन डिसकंटिन्यू हो चुके हैं। तो मेरे हिसाब से, ठीक है ना, अभी iPhone 13 मिनी भी नहीं बनने वाला है, अभी नहीं बन रहा हूँ, मैन्युफैक्चर भी नहीं हो रहा, फेल हो गया। Apple जो उसको एक्सपेक्ट कर रहा था उतना सेल्स नहीं हुए, तो वो रीजन से फेल हो गया। लेकिन प्राइसिंग थोड़ी सी जो है एक्स्ट्रा ही रहेगी, अभी की जो प्राइसिंग है उससे पाँच छः हज़ार ही जो कम रहेगी, ठीक है ना, वो भी आप ले सकते हैं थर्टीन मिनी। लेकिन बैटरी काफ़ी छोटी है और फ़ोन भी छोटा है, तो वो हिसाब से देख लेना। अगर आपको बैटरी ज़्यादा नहीं चाहिए, खाली व्हाट्सअप Instagram वगैरह के लिए अगर देख रहे हो, कंफर्टेबल छोटा कॉम्पैक्ट फ़ोन देख रहे हो, तो डेफिनेटली ट्वेल्व मिनी और थर्टीन मिनी दोनों भी ले सकते हैं। और ट्वेल्व मिनी आपको अंडर थर्टी थाउजेंड तक आसानी से जो मिल जाएगा तो उसको ले सकते हैं। और iPhone S C three, iPhone S C two, iPhone S C two को बिल्कुल आप स्किप कर सकते हैं, आईफोन एस सी थ्री को भी फिर भी ले सकते हैं। ये फोन आपको ट्वेंटी एट थाउजेंड के आसपास में जो मिल सकता है। अगर आपको अगर आपको टच आईडी वाला फ़ोन चाहिए, फेस आईडी वाला फ़ोन नहीं चाहिए, तो वो हिसाब से आप आईफोन एस सी थ्री जो है वो ले सकते हैं। वो भी आपको around twenty seven thousand, twenty eight thousand के आसपास में डेफिनेटली मिल जाएगा, उससे कमी भी जो है मिल सकता है। सारे आईफोन हो गए, फोर्टीन हो गया। अब बात करते हैं फिफ्टीन की, तो फिफ्टीन आज लॉन्च होने वाला है। क्या लॉन्च होगा वो वीडियो में आपको बताऊंगा, उसके बाद में डिसाइड करेंगे, कंपेरिजन वीडियो बनेंगे अपन आईफोन थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, फिफ्टीन वर्सेस फोर्टीन वगैरह जो भी है, तो सीरीज के साथ में मैं वीडियोस वगैरह बनाने की कोशिश करता हूँ। तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन सा फोन लेने वाले हैं, ठीक है ना। और बिल्कुल भी आईफोन इलेवन को स्किप कर दो, इस साल लेना ही मत। आईफोन ट्वेल्व भी अगर स्किप कर सकते हो तो कर देना, थर्टीन लेना बेस्ट अगर आपको लॉन्ग टर्म तक यूज़ करना है तो। फोर्टीन भी आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म तक चार पाँच साल आराम से यूज़ कर ले सकते हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट्स भी देखने के लिए मिलेंगे, बीस्ट फोन है, ठीक है ना। फोर्टीन प्लस भी ले सकते हैं, फोर्टीन प्रो मैक्स और फोर्टीन प्रो तो डेफिनेटली आप लोग को पता ही कितने ज़बरदस्त स्मार्टफोन है। नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए, ईएमआई पे। और सेल जब रहेंगी उस दिन रात में बारह बजे जब आपके साथ मैं भी जो है आईफोन वगैरह बाई करूंगा, तो लाइव में ट्राई करता हूँ कि यूट्यूब के ऊपर आऊँ, यूट्यूब के ऊपर लाइव आप तुम भी आ जाओ, मैं भी आ जाता हूँ, सब मिलके जो आईफोन वगैरह बाई करेंगे, ठीक है ना। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करो। बाय।